आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बहुत ही फ्ला प्यारे flowering plant के बारे में बात करूंगी जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत एंड और बहुत ही कम जगह में, कम केयर में मांग जो बढ़ते हैं, जो बहुत ही खूबसूरत flower, single pattern, double pattern और इसकी दो वैरायटी रहती हैं। एक छोटे छोटे फूल होते हैं hollyhocks के, एक थोड़े से बड़े जो आप देख रहे हैं। मैंने दोनों वैरायटी के ग्रो किए थे और अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। आज ही हम इनके बारे में अपडेट देंगे, पूरी जानकारी देंगे, जो बहुत ही खूबसूरत फूल होते हैं और जिससे आपका गार्डन भरा रहता है। ये ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास ग्राउंड हो तभी हम अपने फूलों का शौक़ जो होता है हम पूरा कर सकें। हम छोटे-छोटे पॉटों में या छोटे-छोटे कंटेनर में, ये भी इम्पॉर्टेंट नहीं है कि आप गमले लेके आएँ। तो जो मैंने दोनों प्रैक्टिकल करके देखा है, कितने बड़े कंटेनर इनके लिए चाहिए होता है, कैसी सनलाइट होनी चाहिए, कैसे फर्टिलाइज़र होना चाहिए, कब इनको ग्रो करते हैं और कब तक ये चलते हैं, सीड्स कैसे लगता है, सीड से या कटिंग से, मैं सारी जानकारी आपको इस वीडियो में आप जानकारी देने की कोशिश करूँगी, जिससे आपको भी फ़ायदा हो जब भी इनको लगाएं, कैसे लगाएं। तो हमने पार्कों में देखा होगा, गार्डनों में हम जाते हैं तो हम इन्हें प्यारे प्यारे फूल देखते हैं, सोचते हैं कि हमारे घर में भी हों। अब ऐसा कुछ नहीं है, आप इनको घर में लगा सकते हैं, बालकनी में लगा सकते हैं, टेरेस पे लगा सकते हैं और बहुत ही कम जगहों में लगा सकते हैं। मैंने कई वीडियोज़ पे डाले हैं, कितने कितने छोटे छोटे पॉटों में भी इतने बड़े बड़े प्लांट मैंने सर्वाइव किए हैं और कैसे सर्वाइव किए, ये मैं पूरी डिटेल देने की कोशिश करूँगी। तो सबसे पहले तो हम बात कर लेंगे आज सनलाइट की। सनलाइट बहुत इंपॉर्टेंट होती है हमारे प्लांटों के लिए और ऐसे प्लांटों के लिए जो फूल देते हैं, अच्छी क्वांटिटी में फूल देते हैं। कलर की वैरायटी बहुत सारी आती हैं, मेरे पास तीन वैरायटी हैं, तीन या चार समझ लीजिए। कुछ शेड में हैं, कुछ डिफरेंट कलर में हैं, कुछ वाइट में है, क्रीम है, इस तरह से हैं। और भी प्लांट मेरे लगे हैं, मगर अभी इसमें कलियाँ आ तो गई हैं मगर इसमें फ्लावरिंग नहीं स्टार्ट हुई है अभी। वो भी मैं कोशिश करूँगी आपको दिखाने की कैसे कैसे कलर है मेरे पास। आप देख ही रहे हैं कि कितने सारे कलर, ये भी पिंक कलर है, बहुत प्यारा लग रहा है और एक शेड में पिंक है और थोड़ा सा लाइट पिंक भी है। देखिए कितना क्यूट लग रहा है, देखिए कितना खूबसूरत फ्लावरिंग है। इसमें अंदर से शेड एक बिल्कुल वाइट है, तो ये कलर आपको वैरायटी में, इसमें सिंगल पैटर्न भी आते हैं और डबल पैटर्न में आते हैं, जो गुच्छों की तरह फूल खिलता है पूरा, आप खुद ही समझते हैं। तो इसके बारे में हमने सनलाइट, हम इसको प्रॉपर सनलाइट विंटर की दे रहे हैं और अभी मार्च का महीना चल रहा है और इसे अप्रैल तक फुल सनलाइट में आप रख सकते हैं। ये आपको मई तक फूल देता है। अगर इसकी एक स्टिक पूरी भर जाएगी फूलों से, धीरे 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 अप्रैल तक भी चलते हैं और मार्च तक भी चलते हैं और अगर चाहे तो मई तक भी चलेगा। तो इस तरह से आपको मैं फूल का ऊपर दे रही हूँ, जो बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग पूरी स्टार्टिंग से इसमें फूल आते हैं और लास्ट तक इसकी टिप छः फीट तक जाती है, समझ लीजिए। अगर हम इसको अच्छा फर्टिलाइज़र, अच्छा लिक्विड देते रहेंगे। और बहुत ही बड़े गमले में नहीं है, बहुत छोटे से गमले में मैं आपको दिखाऊंगी ज़रूर, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना खूबसूरत flowering plant एक छोटे से पॉट में भी सर्वाइव कर सकता है। और ज़्यादा ज़रूरी नहीं है इसके लिए बाहर से कंटेनर ख़रीदने की या गमले ख़रीदने के लिए, तो बहुत अच्छे से सर्वाइव कर रहा है। तो देख रहे हैं ना, छोटे-छोटे कंटेनर में लगा रखा, मैंने पॉट में भी लगा रखा है। कंटेनर में जो हमारे किचन से या किसी घर में हमारे लोगों के पॉट वाले पड़े होते हैं, बहुत से कंटेनर ऐसे होते हैं जिनमें हम देखिए देखिए फूलों से पूरा भर जाएगा, इतना खूबसूरत लग रहा है। तो मैंने इनको छोटे से कंटेनर में लगाया, कैसे लगाई वो बताती हूँ। और पानी की बात भी कर लेते हैं, इसे प्रॉपर पानी चाहिए, रूटीन से पानी चाहिए। अगर पानी इस प्लांट को नहीं देंगे आप तो समझ लीजिए फूल भी मुरझा जाएँगे और लीव्स भी मुरझा जाएँगे। तो आपको डिटेल में इसको पानी पसंद है और इतना पानी नहीं पसंद है कि हमेशा पानी इसमें भरा रहना नहीं चाहिए। हमेशा पानी किसी भी प्लांट में भरा रहता है वो फंगस लग जाता है। कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो पानी के में जीते हैं तो उनकी बात अलग करते हैं। इस प्लांट को आप इतना पानी दीजिए कि इसमें पानी नमी रहे, नमी रहेगी तभी ये प्लांट अच्छे से सर्वाइव करेंगे। अगर सूख जाया करता है तो थोड़ा सा दिक्कत फेस करनी पड़ती है, इसलिए कि देखिए प्लांट है इसको पानी की ज़रूरत ज़्यादा होती है, इसलिए कि ज़रूरत होती है इसमें फूल बहुत सारे आते हैं तो इसको एनर्जी की ज़रूरत है। तो इस तरह से आपको ख्याल रखना पड़ेगा, इसको पानी का ख्याल बहुत ज़रूरी है। अगर हाँ एक बात और कर लेते हैं, बहुत से लोगों का कहना है कि मेरे यहाँ दो घंटे की धूप आती है बालकनी में या टेरेस पे या तीन घंटे की, तो ऐसे में प्लांट आपके चल जाएंगे। ये प्लांट ऐसे चल जाएगा, एक घंटे एक घंटे की भी धूप आ रही है तब भी चल जाएगा। इसे प्रॉपर सनलाइट की ज़रूरत होती है, मगर इतनी ज़रूरत नहीं है कि हर ह्यूमिडिटी में सर्वाइव कर जाएगा। कम धूप मिल रही है, मन मिल रही है, धूप मिलना बहुत ज़रूरी है। इसलिए देखिए ये बीज बन रहा है इसमें, इसी तरह मैं आपको बीज भी दिखाऊंगी कि बीज से कैसे कलेक्ट करें। मैं भी कलेक्ट करूँगी, पर अभी नहीं करूँगी, इसलिए कि अभी फूलों का टाइम है, तो मैं फूल इसको अप्रैल के महीने में करूँगी, मैं अभी दिखाऊँगी आपको। तो देखिए ये ज़रूरी है। हमने पानी की बात कर ली थी, अब खाद की भी बात कर लेते हैं जो मैंने रूटीन से अपने प्लांटों को दी है। और देखिए इसमें बीज इस तरह से ये बीज बीज बनता है, देखिए ये बन रहा है ना, इसमें ये कच्चे हैं अभी। जब ये थोड़ा सा ब्राउन होके अपने गार्डन में जब भी अपने बीज छोड़े हैं तो एक दो पेड़ के देखिए इस तरह से मैंने देखा ढूंढा है, इसमें छोटे छोटे ब्लैक कलर के बीज होते हैं, वो बहुत अच्छे से सर्वाइव कर जाते हैं। एक बीज भी आप इसका रख लेंगे पूरा तो वो आपको कई प्लांट मिल जाएंगे। एक में पाँच छः सात बीज निकलते हैं तो बहुत अच्छे से सर्वाइव हो जाएगा। मैं सारे फूलों का बीज रखूँगी, इसलिए कि हमेशा वो प्लांट में हमें पौध नहीं मिल पाती। मैंने ये पौधों से लगाया था, मैं दस रुपये के पौध लेके आई थी, उसमें मैंने वीडियो डाल रखी, मैंने कई प्लांट लेके आई थी hollyhocks के काफ़ी, तो मैंने लगाया है। तो देखिए अभी बीज इतना मैच्योर्ड में नहीं है और इतना अच्छा आपको नहीं मिलेगा। अप्रैल के महीने में जो हम बीज के लिए छोड़ेंगे जो प्लांटों में फूल, वो बहुत अच्छा होता है, वो मैच्योर हो जाता है बहुत अच्छे से, हमारे प्लांट लगाने के लिए बहुत अच्छा होता है। अब हम आते हैं फर्टिलाइज़र। मैंने इसको हमेशा फर्टिलाइज़र लिक्विड में दिया, इसलिए कि कंटेनर में इतनी ज़रूरत जगह नहीं होती है जिससे हम इसमें खाद ज़्यादातर दे सकें, तो मैंने इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र सबसे ज़्यादा दिया है। नीम खली मस्टर्ड खली का फर्टिलाइज़र बहुत अच्छा होता है, जिससे आप रूटीन से अपने प्लांटों के, बहुत से लोगों ने पूछा मैं ऐसा फर्टिलाइज़र बताइए जो बहुत ही ज़्यादा सभी प्लांटों में फ़ायदा करे, तो ये नी, नीम खली मस्टर्ड खली का फर्टिलाइज़र बहुत अच्छा होता है, हर फूलों वाले पौधों में डाल सकते हैं, जिससे आपको बहुत बेहतरीन फूल मिलने वाले हैं। तो अब मैं इसका देखिए मैंने फ्लिप के फर्टिलाइज़र के बारे में मैं आपको बता दिया। अब मैं बात कर लेती हूँ इसको कब लगाना चाहिए और ये कब तक देगा फूल। देखिए लगाने का टाइम सबसे अच्छा होता है अगस्त का महीना। अगस्त के महीने में ह्यूमिडिटी बहुत अच्छी होती है और विंटर भी आने वाला होता है, तो मौसम अच्छा होता है, तो इसमें विंटर के सारे फूल हम लगाते हैं अगस्त के लास्ट वीक में।
जब भी इसको ग्रो करने की कोशिश आप कर रहे हैं, लगाना चाह रहे हैं तो बहुत ईजी सर्वाइव कर जाते हैं, बहुत जल्दी ग्रो हो जाते हैं, कोई भी लगा दे ये बहुत जल्दी सर्वाइव हो जाते हैं। तो आप अगस्त के लास्ट वीक में इसको ग्रो कीजिए, अक्टूबर में ग्रो कीजिए और बहुत अच्छे से अक्टूबर में भी आप ग्रो सकते हैं, नवंबर में भी ग्रो कर सकते हैं। इसलिए कि इसके बाद ये अप्रैल मई तक ये फूल देगा, जितने लेट ग्रो करेंगे तो लेट फ्लावरिंग तक देता है। अब देखिए कंटेनर का मैं आपको साइज़ दिखा देती हूँ। कंटेनर सिर्फ मेरे पास पाँच पाँच इंच या छः छः इंच के कंटेनर हैं और, और देखिए उसमें अच्छे से सर्वाइव कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने एक बार जो मिट्टी बनाई है वो मैं आपको बता दूँ, कंटेनर का साइज़ आपको दिख ही रहा है। तो कंटेनर में मैंने जो मिट्टी बनाई थी, मैंने थर्टी परसेंट गार्डन मिट्टी ले ली थी, ट्वेंटी परसेंट जो लीव्स आप देख रहे हैं सूखी हुई, ये मैंने ऐड करके रख, मैंने कर लिया था और खाद मैंने थर्टी परसेंट कर लिया था, जिससे हमारे प्लांट को एक बार अच्छे से खाद मिल जाए, फिर हमें बार बार देने की ज़रूरत नहीं पड़े। देखिए किचन का वेस्ट जो कंटेनर होते हैं उनमें मैंने ग्रो कर दिए, ज़्यादा बड़े नहीं है और अच्छे से सर्वाइव। लिप के फर्टिलाइज़र मैं वीकली वीकली देती हूँ, हर हफ्ते में देती हूँ, इसलिए कि मिट्टी तो है इसके पास, खाद की ज़रूरत ज़्यादा होती है तो हम इसको लिप किट में दे देते हैं, लिप किट में प्रोवाइड करते रहते हैं, जिससे ये बहुत अच्छे सर्वाइव कर रहा है। देखिए ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रही है, फूल भी आप देख रहे हैं, बड़े कंटेनर की ज़रूरत नहीं है, आपके टेरेस पे ज़्यादा लोड भी नहीं है और आपके बालकनी में भी ज़्यादा लोड नहीं है कि हम बड़े बड़े कंटेनर रखेंगे तो हमारा प्लांट अच्छे से सर्वाइव नहीं करेंगे। और लंबाई भी आप देख रहे हैं ना, कितना खूबसूरत लग रहे हैं देखने में। अगर बालकनी में लगाएँ या टेरेस पर लगाएँ तो देखिए बेहतरीन खूबसूरती आ रही है, बहुत अच्छा लगने वाला है। तो इस तरह से आप इनको लगा सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन खुशबू भी आपको मैं हाँ एक बात बताती हूँ, खुशबू नहीं इनमें आती है, हल्की सी बिल्कुल नॉर्मल खुशबू होती है, हमारे फूल बहुत देर अच्छे चलते हैं, एक एक हफ्ते चल जाते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं, देखने में खूबसूरत लगते हैं, हाइट अच्छी होती है, कम जगह में लग जाते हैं। तो इन hollyhocks को ज़रूर ग्रो कीजिए। और लग गई ये अप्रैल मई तक फूल देते हैं बहुत प्यारे प्यारे, फिर इनके सीड्स कलेक्ट करके रख लीजिए, फिर एक दो तीन चार महीने की गैपिंग होती है, फिर ग्रो करना होता हम लोगों को, तो अच्छे फूल मिलने वाले हैं। तो हमें अभी तो इनको ग्रो नहीं, आप इनको अगस्त आए तब आप इनको ग्रो कीजिए। देखिए फूल कितने बेहतरीन मिलने वाले, बहुत ही प्यारा है और कम केयर माँगता है, ज़्यादा केयर नहीं माँगता है, ल्यूटिन से पानी माँगता है, जिससे ये प्लांट अच्छे से सर्वाइव करे। जो ग्रोथ बहुत अच्छे करेगा जब आप इसको लिप के फर्टिलाइज़र देंगे। पूरी स्टिक देख रहे हैं ना, पूरी स्टिक बनती चली जाती है, काफ़ी फूल आते हैं, समझ लीजिए एक हज़ार तो कम से कम होते होंगे एक प्लांट में, कि आप देख रहे हैं कलियों से भरा हुआ है पूरी, एक से ए टू जेड पूरी आपको स्टिक दिखेगी ये। इस तरह से इस प्लांट को आप लगा सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका मैंने आपको बता दिया है। hollyhocks की दो वैरायटी रहती हैं और जिसमें छोटे फूल होते हैं, बड़े फूल हैं, उसकी वैरायटी का मैंने आपको वीडियो दे रखा, आप मेरे चैनल पर जाके चेक कर सकते हैं। बहुत अच्छे फ्लावरिंग करते हैं वो भी, और ये भी बहुत अच्छा flowering plant है। तो मैंने आपको तरीका बता दिया, कलर बता दिया, पूरी जानकारी कोशिश की है देने की। अगर कुछ भी भूल रही हूँ, मैं भूल रही हूँ या आप कोई जानकारी जानते हैं तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और वीडियो में पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना जरूर याद रखिएगा, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank for watching my video, बहुत बहुत धन्यवाद।